अल्कोहल। अब यदि यहाँ पर जो है एग्ज़ाम में आता है कि आप एल्डिहाइड से जो है एथिल अल्कोहल बनाइए, तो आपको केवल क्या करना है, यहाँ पर इस आर में आपको चेंज कर देना है। चलिए करके देखते हैं। यहाँ पर उदाहरण हम लेते हैं, उदाहरण पर हम ले रहे हैं सी एस थ्री, ये हमने लिया। यहाँ पर आपको क्या लेना पड़ेगा, एसिटल्डिहाइड, इसका नाम है एसिटल्डिहाइड। अपचयन की ही प्रक्रिया हो रही है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे अपचयन, और यहाँ जो है आप कैटलिस्ट का यूज़ कीजिए या रिड्यूसिंग एजेंट आपका यूज़ हो रहा है यहाँ पे। और यहाँ पर जो है मैंने तो दोनों लिख दिया है, है ना, यहाँ तीन चार कंडीशन अभी आप देखेंगे तो यहाँ पर आप क्या किस तरीके से आपके बन जाएंगे, देखिए ये हो जाएगा C S three C H two O H, और हमको जो बनाना था वो प्राप्त हो गया, और वो क्या है, एथिल अल्कोहल। तो ये बहुत आसानी से जो है हम जो है एल्डिहाइड से हमने क्या बना लिया, एथिल अल्कोहल का निर्माण हो जाता है। आपको ध्यान में रखना है, जब आप एल्डिहाइड लेते हो, एसिटल्डिहाइड आप जब यूज़ कर रहे हो, तब हमारा कौन सा अल्कोहल बनेगा, ये हमारा बन गया प्राथमिक अल्कोहल। तो आपको प्रश्न देखकर उसका उत्तर देना है कि हम हमारे प्रश्न पत्र में क्या पूछा है। यदि हमको पूछेगा एथिल अल्कोहल का निर्माण कीजिए, then you will take the acetaldehyde and continue the process of reduction. Now we come into the second topic, that is reduction but by using the acetone. हम कीटोन को जो है यूज़ करेंगे यहाँ पर, कीटोन। अब देखते हैं यदि हम कीटोन लेते हैं तो क्या प्राप्त होता है, है ना। हम एल्डिहाइड लिए तो हमको क्या प्राप्त हुआ, प्राथमिक अल्कोहल मिला। अब हम कीटोन लेकर करते हैं इसको, तो ये हमारे क्या हो गए, आर सी, ठीक है, आर डबल बॉन्ड ओ, ये होता है कीटोन का सूत्र, ठीक है। और हमको कीटोन में भी क्या करना है, अपचयन ही करना है। और अपचयन की प्रक्रिया क्या होती है, हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया, हाइड्रोजन जुड़ेगा, ऑक्सीजन निकलेगा। ये हमारे जो है सामान्य जो है रिडक्शन की बात होती है। तो यहाँ पर हम ले रहे हैं, यहाँ हम टू एच दिए और ये जो है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की उपस्थिति में सेम जो है हमारा उपस्थिति आप वही रखेंगे। और यहाँ पर जब हम कराते हैं तो देखिए किस तरीके से आपका अभिक्रिया होगा। ये तो आर आर है, ये ऐसे ही रहेंगे, इसमें जो है एच जुड़े आपके, तो ये हो गए हमारे यहाँ एच और यहाँ पर आपके क्या जुड़ गए, ओ एच। यदि हम उसको अच्छे से लिख लें, थोड़े व्यवस्थित कर लें, तो R R C H O H. और हमने कल क्या देखा था, यदि हमारा अभिलाक्षणिक समूह जो है सी एच ओ एच होगा, है ना, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है, यदि हमारी अभिलाक्षणिक समूह सी एच ओ एच होगा तब हम इसको कहेंगे द्वितीयक अल्कोहल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट करने वाली बात ये है, यदि हम एल्डिहाइड लेते हैं तो प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त होगा। एल्डिहाइड के अपचयन से प्राथमिक अल्कोहल बनता है और कीटोन के अपचयन से हमारा क्या बनता है, द्वितीयक अल्कोहल बनते हैं। आप यहाँ उदाहरण लेकर भी कर सकते हैं, हमने यहाँ पर ले लिया, यहाँ पर आप ले लीजिए, आर में आप सी एच थ्री डालिए और देखिए बनता क्या है। तो ये तो हो गया आपका एसीटोन, ये आपने यहाँ पर कर लिया। यहाँ हमारा हुआ C S three, C S three, C H O H, और ये आप देख रहे हैं कि हमारा द्वितीयक अल्कोहल है। और यदि हमको नाम देना है तो आप जो है कार्बन को काउंट कीजिए। कार्बन हमने कल पढ़ा था, आई यू पी एस सी नाम भी हमने पढ़ा था। तो यहाँ कितने कार्बन आप देख रहे हैं, एक दो तीन, और हम इसे क्या कहेंगे, प्रोपील अल्कोहल। और चूंकि जो है कार्बन जो है तीन तरह से सराउंड हो रहा है, इसलिए हम उसमें क्या लगा देंगे, आइसोप्रोपील अल्कोहल। तो ये हो गया हमारा द्वितीयक अल्कोहल है, लेकिन नाम क्या है, आइसोप्रोपील अल्कोहल। यहाँ पर देखिए बहुत सारे हम अभिक्रियाएं देखेंगे, बस आपको जो है नोट में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये याद रखना है कि यदि हम एल्डिहाइड का अपचयन करते हैं तो हमको प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त होगा, यदि हम कीटोन का जो है अपचयन करते हैं तो हमको द्वितीयक अल्कोहल मिलेगा। चलिए अब हम इसका देखते हैं कि एस्टर के अपचयन से हमें क्या मिलेगा। तो चलिए एस्टर का अपचयन, ठीक है, एस्टर हम लेते हैं यहाँ पर आर, हम इसी का ही तीसरा कर रहे हैं, अपचयन ही पढ़ रहे हैं, R C double bond O, है ना, इस तरीके से आप इसको लिख के दिखाएंगे, और ओ आर। ये किसका सूत्र हो गया, ये हमने किसका लिखा है, एस्टर का सूत्र लिखा है, R C O O R, इस तरीके से लिखा जाता है। तो एस्टर का जब हम अपचयन करते हैं, यहाँ पर हम कितने हाइड्रोजन का उपयोग कर देंगे, फोर एच। ठीक है, हम अपचयन ही पढ़ रहे हैं, तीन प्रकार, तीन हमने अलग अलग यौगिक को लिया है, पहले एल्डिहाइड लिए, फिर कीटोन हमने लिया, और अभी हमने क्या लिया है यहाँ पर, एस्टर लिया है। और एस्टर का जब आप अपचयन करेंगे आप, तो धातु और जो है विलायक का आप यूज़ करेंगे। धातु तो आप सोडियम लिए, विलायक आपका हो जाएगा C two H five O H, ethyl alcohol को जो है हम विलायक के रूप में यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पर जो है आप यदि रिड्यूसिंग एजेंट अगर हम लेते हैं तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड आप लेंगे। अब हम इसका क्या कर रहे हैं, अपचयन कर रहे हैं। तो अपचयन में हमारा क्या यहाँ पर बनेगा, अल्कोहल तो बनेंगे ही। तो आप अल्कोहल बनेंगे कैसे, देखिए ये तो हो गया एक हमारा हो गया, इसमें से दो एच में से एक ये हो जाएगा आर ओ एच, दूसरा आपके पास क्या बचा, एक आर आपके पास और यहाँ पर बचे हुए हैं, ये हो गया R C H two O H. तो इस तरीके से आपको जो है अल्कोहल प्राप्त होगा। एक आपका, दोनों आपके क्या बन गए, दो मोल आपके अल्कोहल के बनेंगे, R O H R C H two O H. चलिए इसमें हम लेते हैं एक उदाहरण लेकर करते हैं कि किस प्रकार से ये बनेगा। तो यहाँ हमने लिया C H three C double bond O, आप आर में सी एच थ्री डालिए और देखिए क्या बनता है। और ये आपका हो गया ओ, C two H five इसका अगर हम नाम देना चाहें तो हम क्या नाम दे सकते हैं, देखिए इसको हम क्या कहेंगे, एथिल एसीटेट। ये हमारा क्या हो गया, एथिल एसीटेट। ठीक है, अब हम करने क्या जा रहे हैं भाई, इसका अपचयन यानी हाइड्रोजन के साथ हम क्रिया करेंगे और सेम जो है हमारे पूरे जो ये आपके किसकी उपस्थिति में होगी वो तो आपकी सेम रहेंगे, जैसे सोडियम और एथिल अल्कोहल और लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की उपस्थिति में होगी। अब यहाँ पर देखिए आप क्या आपके हो जाएंगे यहाँ पर, तो ये हमने यहाँ क्या निकाला था, एथिल अल्कोहल तो आपके बनेंगे ही, तो ये हो जाएगा हमारा C two H five O H, ये तो हमारे बने ही, एथिल अल्कोहल तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में और हमारे पास क्या बच गए हैं, सी एच थ्री, तो हम क्या लिखेंगे, C H three C H two O H, ये हमको जो है अल्कोहल आपका मिला, तो एथिल अल्कोहल आपके मिल गए, दो मोल हमारे मिले, यहाँ भी एथिल अल्कोहल और ये भी हमारे क्या बन गए, एथिल अल्कोहल। तो हमारे यहाँ दो मोल जो है हमारे प्राप्त हो रहे हैं जब हमने क्या यहाँ पर लिया, एस्टर। तो ये हो गया हमारा अपचयन और हमने तीनों का अपचयन यहाँ पर देखा और इससे भी जो हमको अल्कोहल प्राप्त हुआ है वो कौन सा हुआ है, प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त हुआ है। तो आपको यहाँ पर याद रखना है, यदि हम यहाँ मेथड ऑफ प्रिपरेशन में जब भी आप अपने कॉपी में लिखते हैं तो आप जो है यहीं पर जो है आप जब शुरू में आप लिखेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से आ, लिखना है कि आपको याद रहे कि किस किस अभिक्रिया से जो है आपको किस प्रकार के अल्कोहल जो है प्राप्त हो रहे हैं। तो यदि हम एल्डिहाइड का अपचयन किए तो हमने देखा वहाँ पर क्या बन गया, प्राथमिक अल्कोहल। तो आप यहाँ लिख दीजिए प्राथमिक अल्कोहल। यदि हम कीटोन लेते हैं तो ये आप जो है आपको एग्ज़ाम टाइम में है ना पाँच मिनट जब बचा रहता है तब भी हम बुक्स को रेफर करते हैं, तब आप केवल ये देखेंगे कि भाई हम कीटोन लेंगे तो हमारा कौन सा अल्कोहल हमको मिलेगा। और तीसरा हम देख रहे हैं एस्टर, ठीक है ना। तो जब हम एस्टर यहाँ लेंगे तो भी हमको क्या मिलेगा, प्राथमिक अल्कोहल। अब ये किस प्रकार के अभिक्रिया होंगे है ना, वो कैसे बनेंगे वो तो हम डिटेल में पढ़ ही लेंगे, ठीक है, किस प्रकार के अभिक्रिया होंगे। तो यहाँ पर आप जो है ये चीज़ों को आपको बहुत याद रखना है। एल्डिहाइड के अपचयन से प्राथमिक अल्कोहल, कीटोन के अपचयन से द्वितीयक अल्कोहल, एस्टर के अपचयन से प्राथमिक अल्कोहल। अब ये तो हो गया अपचयन हमारे समाप्त हुए। नेक्स्ट हमारा जो है कि हम प्राइमरी जो है एमीन से जो है अल्कोहल किस प्रकार से जो है प्राप्त करेंगे, प्राइमरी एमीन से, प्राथमिक एमीन से। तो ये हमारा तीसरा हम लेते हैं, प्राथमिक एमीन हम लेंगे, प्राइमरी एमीन से हम जो है किस तरीके से अल्कोहल प्राप्त करेंगे। तो देखिए प्राथमिक एमीन का जो है सूत्र क्या होता है, आर एन एच टू. तो पहले तो हमको सूत्र पता रहना चाहिए। तो ये हो गया हमारा आर एन एच टू। और अब हम इसको किसके साथ अभिक्रिया कराएंगे, देखिए नाइट्रस अम्ल के साथ अभिक्रिया कराएंगे, एच एन ओ टू। ये हो गया हमारा नाइट्रस अम्ल, ठीक है। और ये नाइट्रस अम्ल हमारा कैसे आ गया, सोडियम नाइट्रेट और एच सी एल के विलयन से जो है इसका जल अपघटन अगर हम कराते हैं, डाइल्यूट जो है वाटर हम लेकर, ठीक है, जल अपघटन करा रहे हैं यहाँ पर। और हम ये एच एन ओ टू मैंने अचानक कैसे लिख दिया, ये कहाँ से हमको प्राप्त हुए, ये हमारे, ये हमको प्राप्त हुए एन ए एन ओ टू और एच सी एल से प्राप्त हुए, ठीक है। वहाँ से हमने इसको ले लिया एच एन ओ टू। अब हमारे रिएक्शन क्या बनेंगे, हमेशा याद रखिए जब भी आप जो है नाइट्रो कंपाउंड देखते हो, यानी यदि वहाँ पे नाइट्रोजन है तो सबसे पहले जो है नाइट्रोजन निकलता है। तो ये हमने लिख दिया नाइट्रोजन। अब आप देख रहे हो वहाँ पर क्या आपको और दिखाई दे रहा है, ऑक्सीजन भी है, यानी जल के निकलने की भी संभावना आप देख रहे हो। तो ये हो गया एच टू ओ। अब हमारे पास शेष क्या रह गया है, देखिए शेष है हमारे पास आर ओ एच। तो इस तरीके से जो है हमको यहाँ पर अल्कोहल मिल रहे हैं। और अब हम बनाकर दिखाएंगे कि हम जो है, यदि हमको प्रश्न आए कि एमीन से, ठीक है, एमीन से अल्कोहल प्राप्त कीजिए, तो आप क्या करेंगे, अगर आपको कहे कि एमीन से जो है आप मेथिल अल्कोहल प्राप्त कीजिए, तो जैसे ही वो मेथिल बोलता है आप आर में कहाँ क्या रख देंगे, सी एस थ्री। तो ये हो गया आपका R C S three N H two plus, ये आप ऐसे भी लिख सकते हो एच ओ एन ओ, इस तरीके से भी लिख के आप दिखा सकते हो। यदि आपको वाटर मॉलिक्यूल निकालने की यहाँ ज़रूरत है, दिखाने की ज़रूरत है, तो ये लिख सकते हो आप। तो ये एच, तो ये हो गया हमारा एच टू ओ जो है बाहर हो जाएगा, ये हो गया हमारे एच टू ओ। और मैंने कहा एक चीज़ आपको यहाँ ध्यान देना है, यदि हमारा नाइट्रो कंपाउंड्स होते हैं, यदि नाइट्रोजन होगा तो वो ज़रूर वहाँ से जो है गैस के रूप में वो निकलते हैं। तो ये हो गया हमारा एच टू ओ तो निकला ही, साथ में एन टू ओ भी लिबरेट हुए। अब हमारे पास क्या बच गया?